नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक्नोलोजी स्मार्ट सपोर्ट में गाइस अगर आप इंस्टाग्राम में अपना रिल्स बना कर डालते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है इस तरह के रिल्स को कैसे बनाना है? आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ आप बहुत ही आसानी से इस रिल्स को बना सकते हैं इस टूटोरियल को आप लाश्ट तक देखिएगा तो चलिए हम वीडियो को इस्टाट करें अगर आपको ये वाले रिल्स नहीं मिल रहे हैं तो description box में आपको इस रिल्स का link मिल जाएगा उसे open कर ले और फिर अब हम इसे story में लगा लेते हैं story में लगाने के बाद आप इसे download कर ले ये रिल्स हम इसके music के लिए download कर रहे हैं इसका use हम अपने video में करेंगे तो अब हम editing के लिए vn app का use करेंगे तो आप भी vn app को download करके उसे open कर ले open करने के बाद plus के icon पर click करें और फिर new project पर अभी जो reels हमने download किया है वो reels choose कर ले और अपने चार photo को choose कर ले और फिर इस arrow पर click कर लेना है अब यहां पर आपको tap to add music का एक option मिल जा रहा है इस पर click कर लेना है और फिर music पर अब plus के icon पर click करें और extract from video को select कर ले अब यहां पर हमने जो reels अभी download किया है उसे यहां से choose कर ले और ok कर ले अब जो सबसे first है choose लिखा हुआ उसे select कर ले और अब right के icon पर click करें अब यहां पर music add हो गया है अब यह जो video है इसमें sound है तो हम यहां से इस sound को off कर देते हैं प्लाश में आपको black color का water mark मिलेगा इस पर click करके इसे delete कर दे और फिर अब इस video पर click करें और trim के option पर अब इसे 4.11 सेकेंड तक adjust कर ले अब पहले photo पर click करें और फिर trim के option पर अब इसे 0.90 सेकेंड तक adjust कर ले इसी तरह से दूसरे photo को भी 0.90 सेकेंड तक adjust कर ले अब तीसरे photo को 0.90 सेकेंड तक adjust कर ले इसी तरह से चौते photo को 0.90 सेकेंड तक adjust कर ले अब हम transaction आइड कर लेते हैं अब पहले photo पर click करें और फिर fx option पर अब यहां पर आपको सेक का transaction मिल जाता है सेक लिखा हुआ इसे choose कर ले अब दूसरे photo पर click करें और फिर सेक transaction को add कर ले इसी तरह से तीसरे photo में भी सेक transaction add कर ले अब चौते photo में सेक transaction को add कर ले अब आप इसे एक बार play करके चेक कर ले अब इस पर click करें और 9 ratio 16 को choose करें और फिर export पर click करें अब इसे 100% हो जाने देती हैं अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारा वीडियो कैसा बना है इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के reels को edit कर सकते हैं और Instagram में अपने reels को भी viral कर सकते हैं इसी तरह के helpful videos मैं हमेशा लाती रहती हूँ तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कर ले और bell icon को भी प्रेस कर दे जिससे के हमारी वीडियो अप्लोड होने की notification सबसे पहले आप तक पहुचे